आप सिन रहे हैं Radio City Wellness और आज जैसे क्या आप जानते हैं 28 July है जहां आज हम बाते करने वाले हैं World Hepatitis Day के बारे में और में साथ मौझूद है Dr. Parichat Gupte Global Hospital से सबसे पहले डॉक्टर प्लीज हम बताईए कि Hepatitis होता क्या है So basically Hepatitis means something to do with liver. Any swelling, inflammation, disease of liver is Hepatitis as we call it ar को जो सूजन आती है या बीमारी होती है उसको Hepatitis कहते है और, when a lot of people are aware of heart diseases, cholesterol problems and other problems everybody practically knows in the society but we feel and everybody feels that not much is known about this hepatitis or liver related liver diseases. हमको हार्ट के बारे में काफी जानकारी है कोलेस्टरॉल, कैसे जिये, कैसे एक्सेसाइस करे, सब लोग जानते हैं, आजकल हॉस्पिल जाते हैं, हेल चिकप कराते हैं पर लिवर के लिए कोई स्पेस्पिकली हॉस्पिल जाता नहीं है, जानता नहीं है उसके बारे में, इसके लिए वर्ल हेपिटाइटिस दे का एक्चली डेट रखा गया है उसके लिए, जिसे की पब्लिक में जानकारी बढ़े, पीपल गेट तू नो अबाओ लिवर डिसीज डॉक्टर, इस साल का थीम क्या है? जान लेवा हो सकती है, वो सभी प्रिवेंट की जा सकती है, और उसमें कोई बहुत जादा खर्चा करने की जुरत नहीं है, या कोई बहुत अलग से कुछ करने की जुरत नहीं है, पर सिंपल चीजों से यह सब प्रिवेंट हो सकती, आल अफ दिम कैन बी हीपाटाइटिस के काफी टाइप्स होते हैं A, B, C, D, E उसके बारे में बताईए जैसे कि मैंने बताया आपको की हीपाटाइटिस यानि कोई भी लिवर की बिमारी पर अगर हम सोसाइटी में देखे तो यह इन्फेक्शन या वायरस रिलेटेड यह जन्तु रिलेटेड जो लिवर की प्रॉब्लम है वह सबसे ज्यादा है और यह अगर आम आदमी में common people want to remember it is very simple it is a kindergarten thing a b c d and e okay so these are the viruses which cause problem in the liver यह लिवर में problem करते हैं और अलग-अलग से इनका presentation होता है अलग-अलग से problem होते है पर to remember is virus a b c d and e तो अगर common अगर देखो तो a और e शुरुवात और end a और e यह जो बीमारिया है यह अपने खाने से या hygiene food and water bond है जो कि hygiene maintenance से prevent कर सकते हैं हम लोग तो और b c and d जो है वह अलग तरह की बीमारिया है वह हमेशा blood transfusion sexual contacts या फिर आईवी drug abuse इससे फैलती है तो यह दो अलग टाइप की बीमारिया है और दो अलग टाइप की prevention measures भी इसमें लिये जा सकते हैं तो symptoms क्या-क्या होते हैं diseases के आप जानेंगे थोड़ी देर में कहीं दूर में जाए सुनते रहिए Radio City Wellness